तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो जितने भी सनी देओल साहब के फैंस हैं भाई, उनके लिए खुशखबरी भी कह लो एंड दुख खबरी भी कह लो, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे war 2 के मेकर्स ने अपनी इस spyuniverse की war 2 movie की Release Date अनाउंस कर दी है। और कहाँ पे करी है, जहाँ पे भाई साहब एक बब्बर शेर बैठा है, वहां पे जाके इन लोगों ने अनाउंस कर दी है। वैसे तो देखो इस मूवी की जो रिलीज डेट थी वो थी 2025, लेकिन जनवरी की 25 या 26 जनवरी के आसपास इस मूवी को ये लोग रिलीज करने वाले थे। लेकिन अभी इन्होंने वहां से पोस्टपोन करके इस मूवी को सीधा 15 अगस्त के मौके पर रिलीज करने की सोची, यानी कि 2025 ही है, लेकिन ये है 14 या 15 अगस्त के आसपास। वैसे तो 14 अगस्त न्यूज़ आ रही है, हिमेश साहब ने पिंकविला के जो रिपोर्टर है उन्होंने तो एक ट्विस्ट निकलता है कि अभी तक हमने ये सोचा था कि सलार और डंकी सबसे बड़ा क्लैश है, बहुत बड़ा क्लैश है एंड या इससे बड़ा क्लैश हमने आज तक नहीं देखा, आज तक नहीं देखा। लेकिन आने वाले टाइम में आप इससे बड़े-बड़े धमाके एंड इसी के बराबर के धमाके देखते, अ, चले आएंगे अब, क्योंकि ये एक ऐसा क्लैश है जो अब होने जा रहा है सलार और डंकी का, जो आज तक हमने देखा नहीं है। लेकिन अभी इससे भी बड़ा एक क्लैश और होना है जो कि हमें देखना है। और आपको याद होगा कि अनिल शर्मा ने बहुत टाइम पहले ये बात जब की है, जब Gadar 2 रिलीज हुई थी और उसके कुछ दिनों के बाद में ही Gadar 2 के मेकर्स ने Gadar 3 ऐलान कर दी थी। अब यहाँ पे दोस्तों उसके बाद में कुछ और दिन, मतलब अभी थोड़ा दिन हुआ, एक महीना ही हुआ है, मैंने आपको वीडियो बना के बताया भी था, यहाँ पे Gadar 3 को अनाउंस कर दिया गया था, प्रॉपरली एंड ऑफिशियली अनाउंस कर दिया था। और उसकी रिलीज डेट भी मैंने आपको बताई थी, उसकी रिलीज डेट दोस्तों थी 2025 14 या 15 अगस्त, मतलब उसी दिन जिस दिन जिस वक्त में war 2 आ रही है, Gadar 3 भी दोस्तों उसी वक्त में यहाँ पे दोस्तों रिलीज होगी। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि अनिल शर्मा अभी अपनी नई मूवी जर्नी, यानी कि जिसमें नाना पाटेकर हैं एंड उत्कर्ष शर्मा है, उसकी शूटिंग में अभी व्यस्त हैं, वो उसकी शूटिंग अभी चल रही है, वो नेक्स्ट ईयर 2024 में कंप्लीट हो जाएगी, रिलीज हो जाएगी। उसके बाद में ये लोग Gadar 3 पे काम करेंगे एंड सनी देओल भी राजी हैं, वो तो भाई होंगे ही। Gadar 3 के लिए ये लोग शूटिंग करेंगे एंड उसको कंप्लीट, कंप्लीट करेंगे, इसको रैप अप करके फिर उसके पोस्ट प्रोडक्शन और प्री प्रोडक्शन को खत्म करके यहाँ पे दोस्तों रिलीज डेट रखेंगे 2025 14 अगस्त के मौके पर। जी हाँ दोस्तों, मतलब 15 अगस्त के मौके पर ही आपको ये मूवी Gadar 3 दिखेगी और ठीक उसी मौके पे यहाँ पे war 2 को अनाउंस कर दिया है। और इसीलिए किया है, इसीलिए किया है ताकि कोई मूवी वहाँ पे ना जाए। ये मेकर्स की चालबाजी देखो यहाँ पे कि इन लोगों ने ऑलरेडी पहले से ही इन्होंने अनाउंस कर दी कि कोई मूवी आएगी तो भाई वो जो है, आ, खुद जिम्मेदार होगी या फिर नहीं आएगी, ऐसा होता है। तो यहाँ पे दोस्तों देखो, अ, मैं कहता हूँ कि spyuniverse का जो यशराज बैनर है भाई काफ़ी बड़ा है, ठीक है, जो भी आता है सब देखते ही हैं।
लेकिन अभी दोस्तों यहाँ पे ये जो जूनियर एनटीआर हैं भाई, ये एक ऐसी पर्सनैलिटी बन चुके हैं ट्रिपल आर के बाद में, जो कि भाई मतलब ओवरसीज़ में भी इनका जो है बोल बोलबाला है। अब यहाँ पे देखा जाए तो भाई जूनियर एनटीआर का एंड hrithik roshan का क्या ज़बरदस्त यहाँ पे फ़ैन फॉलोइंग है। तो भाई मैं ये कैसे मान सकता हूँ कि ये दोनों आए और ये दोनों फ्लॉपिंग एक एक्टर कहलाएं। मतलब इनकी ये मूवी भाई हज़ार करोड़ तो छुएगी। अब यहाँ पे दोस्तों जो gadar 3 ऐलान हुई है उसका क्या होगा? मतलब एक बात कहने की है कि अनिल शर्मा हो या फिर सनी देओल हो, मैं तो अनिल शर्मा को कहता हूँ। अभी कुछ दिनों पहले जब gadar 2 11 अगस्त को आ चुकी थी, अब यहाँ पे ओ एम जी टू यानी कि अक्षय कुमार ने यहाँ पे एक अपनी डेट पे ठप्पा लगा दिया था कि हम भी उसी दिन आ रहे हैं। तो यहाँ पे मतलब सनी देओल साहब ने बात की, लेकिन अक्षय कुमार ने इग्नोर कर दिया। तो फिर अनिल शर्मा ने कुछ बात करी होगी मीडिया पे, तो भाई उन्होंने कहा कि हम तो उसी डेट पे आएंगे, हम अपनी डेट जो है इधर उधर नहीं करेंगे, जिसको जाना है वो जा सकता है, हमें कोई डर नहीं है, हम नहीं हटेंगे। तो देखो war 2 की announcement से पहले gadar 3 अनाउंस हो चुकी थी, कब की? 2025 में, और उसी वक्त में 14 या 15 अगस्त के वक्त में। अब एक दो दिन का गैप हो तो भाई मैं उसको नहीं मानता हूँ भाई, आगे तो मूवी साथ में चलनी है ना। अब मान लो जैसे सलार और डंकी एक दिन पहले आ रही है, पहले जो है डंकी आ रही है, 22 को सलार आ रही है, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो क्लैशिंग नहीं होगी भाई, आगे जो दिन है वो तो क्लैशिंग क्या है ना। तो इसी तरीके से war 2 चलो मान लिया कि भाई 14 अगस्त को आ सकती है, चलो gadar 3 भी मान लिया 13 अगस्त को आ सकती है, लेकिन आगे जब मूवी चलेगी, आगे जो गेरअप चलेगा वो तो पब्लिक जब थिएटर में जाएगी तो दोनों को एक दो दिन के बाद देखेगी ना, या कि मतलब वो तो देखेगी भाई ये भी लगी हुई है और ये भी लगी हुई है। तो यहाँ पे दोस्तों यही तो होता है क्लैश। अब पब्लिक का दिमाग यहीं पे तो घूमेगा, पब्लिक सोचेगी यार किस मूवी में जाए, यार ये भी इतनी बड़ी मूवी है और ये भी स्पाई यूनिवर्स की मूवी है। एक तो देखो gadar 3 की सीरीज है जो कहानी बनती हुई आ रही है, अब यहाँ पे एक स्पाई यूनिवर्स की सीरीज है जो इसकी भी कहानी बनती हुई आ रही है, यहीं पे तो ट्विस्ट आता है भाई। ये भी कितना बड़ा क्लैश है, ये भी कोई छोटा मोटा क्लैश नहीं है। यहाँ पे दोस्तों इसमें hrithik roshan है, जूनियर एनटीआर है, और भाई मतलब यह समझ लो स्पाई यूनिवर्स है यार, सलमान खान भी हो सकते हैं, शाहरुख खान भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, जॉन अब्राहम भी हो सकते हैं। तो ये देखो ना, ये इतना बड़ा क्लैश, फिर उधर gadar 3, ओए होए, मतलब आप ये देखो क्या चेतावनी दी जाएगी दोनों के मेकर्स को एक दूसरे की तरफ से। ये होता है देखो दमदार एंड जज्बा, जज्बा अंदर से, ये चीज़ देखने में मज़ा आता है। ये क्लैश तो मुझे लग रहा है सेम टू सेम वही बराबर का क्लैश है, बीच में सिर्फ 2024 है भाई। मैं तो कहता हूँ 2024 में ही कर लेते यार, एक साल डेढ़ साल अभी वेट करना है, अभी पूरा 2024 निकलना है, फिर हमें दोबारा अगस्त में आना है 2025 में। यार यहाँ पे मुझे अंदर से ही अभी से ही एक्साइटेड हो गया। मतलब Gadar 3 V S war 2, ओए होए क्या मतलब कहने होंगे, क्या उस टाइम का दौर होगा यार। ये देखो आप, यहाँ पे मुझे जो लगता है कि यार अब देखो अब कुछ अलग होने वाला है, क्योंकि gadar 3 आएगी भाई, 100% आएगी, अनिल शर्मा ने बोल दिया है। एंड यहाँ पे प्रॉपर अनाउंस हो चुका है gadar 3 2025 में ही आएगी, क्योंकि और कोई काम नहीं है अभी अनिल शर्मा के पास मूवी को लेके, यानी कि अभी उनकी जर्नी मूवी आनी है, फिर उसके बाद में प्रॉपरली वो gadar 3 पे काम करेंगे। और I think so मुझे लगता है कि उन्होंने gadar 3 की स्क्रिप्ट पे काम करना भी शुरू कर दिया होगा। तो यहाँ पे दोस्तों मज़े की बात यही है कि फैंस हो जाओ खुश, क्योंकि यहाँ पे एक और क्लैश देखने को मिल सकता है, gadar 3 एंड war 2। तो फिलहाल दोस्तों कितना एक्साइटेड हो नीचे कमेंट में मुझे जरूर बताओ। मिलता हूँ आपसे अगली किसी वीडियो में, अगली आने वाली वीडियो को दिखाना। Thanks for watching.